आज हमने उनका वकता हुई सुना, भाषन सुना और उन्होंने दर्भंगा एम्स के बारे में जिक्रिक किया कि उन्होंने खुलवाने का काम किया है। दर्भंगा एम्ट्री यह सरासर जूट है और हम तो प्रधान मंत्री जी से आगरा करते हैं कि कम करके कोई चीज बात क्या करें आप इस देश के प्रधान मंत्री हैं यह यह जो भाज नहीं देता है और जिस तरीके का यह सफेज जूट है और आपको भी पता है कि दर्भंगा में अभी तक कोई एमस नहीं खुला है हाला कि माने मुख्यमंत्री नितीश कुमार जी के प्रयाद से यह तैह हुआ कि दर्भंगा जो है में ही एमस जो है वो बनेगी जिसको लेकर के हमारे राज सरकार ने जो है हमारे स्वास्पंत्री बनने के बाद ही लगभग 151 एकर भूमी जो है हम लोगोंने निशुल्क कैबिनेट से पास करकर के एमस दर्भंगा के लिए दिया था और जो मात्र दर्भंगा एरपोर्ट से 10 किलोमीटर की दूरी पर है इतना बहतरीन जगह हम लोगोंने चैनित करके प्रस्ताव दिया था लेकिन बीजेपी के वहां के जो सामसद है हो जाता है लेकिन इनके राजिती के दबाओं से वह स्विक्रित जो जमीन जो हम लोगों ने दिया था प्रस्ताव एक से क्यावन एकर भूमी का इमस का उसको यह लोग रद कर देते हैं और प्रदान मतीजी एपने भासटन में बोल रहे हैं कि इन्होंने खलवा देने का काम किया है एन्होंने तो रुकवाने का काम किया और हम आपको बता दें उसके बाद भी जब ने रुकवाने का का म्य tast Leo के भी लगबग पार दोंको ने रत करने के बाद हमको जब सूचने मिली हैं उसलिए इसलिए निलाने का काम किया अनिशुल्क फिर भी मंडविया जी कहते हैं ठीक है हम इस बात को देखेंगे और आप देख सकते हैं प्रधान मंती जी अगर इस तरह का बात बोल रहे हैं वहां तो यह लोग करद कर रहे हैं एम्स को और यह चित्थी जो है साफ तौर पे हमने 22-6-2023 को मंडविया जी को हमने ये पत्र लिखाता जिसमें पूरी जानकारी जो है प्राप्त है इस चीज़ को हम अभी अपने सारवजिनिक भी करेंगे जो चित्थी हमने मंडविया जी को लिखने का काम किया लेकिन इतनी बड़ी जूट प्रधान मंतरी बोलते हैं कि खुल अब केवल लोगों को भ्रामित करने का काम कर रहे हैं बुलाकर कि पूछे स्वास्त्ति मंडविया जी से भारे सरकार के उनसे यह भी पूछे कि हम फोन किये थे कि नहीं किये थे कि बाइग जल्द से जल्द आपको अमने प्रस्तावित जो है प्रस्ताव दे दिया सब सब कुछ पास कर दिया जमीन दे दिया उसकी मिट्टी भड़ाई का काम भी शुरू करवा दिया फिर भी जो है आप जो है नकार दी और आज के भाशन में हम सुने तो हमको बड़ा आश्यर लगा कि इस तरह की बातें प्रधान मंत्री कर रहा देश की